Hello everyone, welcome to my channel. तो आइए आज हम संगम काल के कुछ प्रश्नों को देखते हैं। तो देखते हैं, सबसे पहले हम जानते हैं कि संगम काल कब से कब तक काल को संगम काल कहा जाता है। तो संगम काल प्रथम शताब्दी से लेकर के दूसरी शताब्दी, प्रथम शताब्दी से दूसरी शताब्दी के काल को संगम काल कहा जाता है। तो संगम काल में तीन सबसे ज़्यादा प्रभावी राजा थे पांड्यो, चोलो और चेरो। तो संगम काल में पांड्य, चोल और चेर का सबसे अधिक जानकारी मिलती है। तो आइए हम संगम काल के कुछ प्रश्नों को देखते हैं। फर्स्ट प्रश्न है, लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह चेर शासक कौन था? लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह शासक कौन था जिसने कनगी या पत्नी, पत्तिनी के मंदिर का निर्माण किया था किया था? तो कन, कनगी और पत्तिनी या पत्तिनी मंदिर का निर्माण सेन गुटुबन ने करवाया था। सेन गुटुबन लाल चेर के प्रसिद्ध शासक था सेन गुटुबन, उसी ने पतिनी नामक मंदिर का निर्माण करवाया था। तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे संबंधित है? तो तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि जैन से संबंधित है, जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट है तमिल भाषा के शिल्पाधिकारम, तमिल भाषा के शिल्पाधिकारम और मेनी मेखलई नामक गौरव ग्रंथ किससे संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से, बौद्ध धर्म से संबंधित है शिल्पाधिकारम और मेनी मेखलई ग्रंथ। कौन संगम युगीन व्याकरण रचना सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है? तो संगम काल का, संगम युग का व्याकरण रचना तोलकापियम है। तोलकापियम सबसे महत्वपूर्ण रचना तोलकापियम को माना जाता है, जो संगमकालीन <clears throat> व्याकरण रचना है। संगम युग में उरैयूर किस लिए विख्यात था? संगम युग में उरैयूर कपास के व्यापार का महत्व महत्वपूर्ण केंद्र था। कपास के लिए उरैयूर विख्यात था संगम युग में। तोलकापियम ग्रंथ संबंधित है तो तोलकापियम ग्रंथ व्याकरण और काव्य से संबंधित है। व्याकरण और काव्य से तोलकापियम संबंधित है। ग्रंथ है धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल, कुरल तमिल भाषा में है। तमिल कुरल किस भाषा में है?
तो तमिल भाषा में जो धार्मिक कविताओं का संकलन है, किस संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया था? तो पांडे। पांडे संगम युग में राज के जो पांड्य थे राज, उन्हीं के समय में, उन्हीं के संरक्षण में तीन संगम का आयोजित किया गया था। किसने उल्लेख किया है कि नंदों ने अपना कोष गंगा की धारा को छिपा रखा था? तो नंदों ने अपना कोष गंगा को, गंगा की धारा को छिपा रखा था। मामूल नार ने उल्लेख किया है। मामूल नार कपाटपुरम का अल अल में संपन्न द्वितीय संगम का एकमात्र शेष ग्रंथ तोलकापियम है। एकमात्र शेष ग्रंथ द्वितीय संगम का तोलकापियम। किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, उन्हें आर्य बनाया? तो अगस्त ऋषि को, अगस्त ऋषि को दक्षिण भारत का आर्यकरण किया और उन्हें आर्य बनाया है। अगस्त ऋषि, अगस्त ऋषि के बारे में कहा गया है कि दक्षिण भारत का आर्यकरण किया है उन्होंने और आर्य बनाया है अगस्त ऋषि ने। स्ट्रेबो के अनुसार संगम युग के किस वंश के शासक ने रोमन सम्राट के दरबार में बीस ईसा पूर्व के लगभग एक दूत भेजा था? तो पांड्य नरेश ने, पांड्य नरेश ने बीस ईसा पूर्व के लगभग में एक दूत भेजा था। नेक्स्ट है, तिरुवल्लूर वल्लुवर की रचना कुरल या मुपाल को कहा जाता है। तमिल भूमि का बाइबिल, तमिल भूमि का बाइबिल को कहा जाता है कुरल या मुपाल। नेक्स्ट है, तमिल काव्य का इलियड कहा जाता है। तो तमिल काव्य का इलियड शिल्पाधिकारम को कहा जाता है। शिल्पाधिकारम को तमिल काल काल का इलियड कहा जाता है। तमिल काल का इलियड शिल्पाधिकारम को कहा जाता है। तमिल काव्य का उड़ीसी, तो तमिल काव्य का उड़ीसी मणिमेकलई को कहा जाता है। मणिमेकलई, मणिमेकलई को तमिल काव्य का उड़ीसी कहा जाता है। पुहर कावेरीपट्टनम, पुहर कावेरीपट्टनम की स्थापना किसने की थी? तो कारिकाल ने। पुहर कावे, कावेरीपट्टनम की स्थापना कारिकाल ने की थी। मुजरिस किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? तो मुजरिस चेर का प्रमुख बंदरगाह था। चेर का किसके संबंध में यह कहावत है कि जितनी जमीन में एक हाथी लेट सकता है उतनी जमीन सात सात आदमियों का पेट भर सकता है। किसने कहा था कि जितनी जमीन एक हाथी लेट सकता है उतनी जमीन सात आदमियों का पेट भर सकता है? तो कावेरी डेल्टा। किसने कहा था? कावेरी डेल्टा ने। नेक्स्ट है, प्लिनी के ग्रंथ एवं अज्ञात नामक लेखक अज्ञातनामा लेखक के ग्रंथ पेरिप्लस के अनुसार मोती के शिप पांड्य देश के किस क्षेत्र से निकलते थे? तो मोती के मोती के शिप पांड्य देश के कोलचय कोलचय क्षेत्र से निकलते थे। गाय या अन्य वस्तुओं के लिए लड़ते लड़ते मरने वाले वीरों के सम्मान में खड़े किए जाने वाले वीर प्रस्तर को कहा जाता था वीर कल या नुडुकल। वीर कल कहा जाता था वीर प्रस्तर को वीरकल या नुडुकल। वीर प्रस्तर वैसा प्रस्तर था जो लड़ते लड़ते मरने वालों वीरों के सम्मान में खड़े किए जाते थे, वीरकल या नाडुकुल को। प्राचीनतम तमिल देवता पुरुगन किस वैदिक देवता के सदृश हैं? तो स्कंद या कार्तिकेय, स्कंद या कार्तिकेय के सदृश हैं। नेक्स्ट है, संगमकालीन साहित्य में कौन को एवं मनन किस लिए प्रयुक्त होते हैं? तो राजा, राजा के लिए कौन को एवं मनन, राजा के लिए संगम काल में इस शब्द का प्रयोग किया जाता है, किया जाता था। नेक्स्ट है और लास्ट क्वेश्चन है, कौन संगम युगीन व्याकरण रचना सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है? तो संगम युगीन का सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना तोलकापियम है, सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण है व्याकरण रचना तोलकापियम। तो थैंक यू. वीडियो को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें।